नमस्कार। आज की वीडियो में कुछ नया तो नहीं है, पर एक बहुचर्चित वीडियो के बारे में कुछ अपडेट, क्योंकि इस वीडियो को लेकर बहुत सारे सवाल उठे। कुछ को लगा कि मैं पैसे कमाने के लिए कुछ भी शेयर करती हूँ, कुछ को लगा भगवान बुद्ध की बेइज्जती कर दी, उनको डेकोरेशन की तरह इस्तेमाल किया, और कुछ को लगा कि भाई भगवान बुद्धा मेरे पास पड़े हुए हैं, ये कह के मैंने उनका अपमान कर दिया। कुछ को लगा कि दो चार दिन से ज़्यादा तो ये पौधा ज़िंदा रह ही नहीं सकता है। पर हाँ, इन सब लोगों के बीच में बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने सीरियसली जानना चाहा कि इस पौधे को मैं कितने दिन तक और कैसे मेंटेन करूँगी। हालांकि कुछ ऐसे सवाल दूसरे दूसरे वीडियोज़ के अंदर पूछे गए जिनको मैं आपसे शेयर नहीं कर सकती हूँ। पर्टिकुलर इस वीडियो में जाके मुझे जितने कमेंट्स मिले वो मैं आपको दिखा पा रही हूँ। पर जो लोग सीरियसली जानना चाहते थे कि इस पौधे को मैं कैसे मेंटेन करूँगी, उनके लिए छोटा सा अपडेट देखिए। ये देखिए, ये वही लैंडस्केप है जो मैंने बनाया था दो जुलाई को, और आज मोटा मोटा दो महीना हो चुका, दो चार दिन ऊपर। पर यहाँ पर देखिए आपको कोई बदलाव नज़र नहीं आएगा सिवाय कि ये टर्टल वाइन बढ़ के लंबी हो गई। और आप में से कई सारे लोगों ने यही जानना चाहा था कि जब इस पौधे की ग्रोथ हो जाएगी तो हम लोग कैसे इसको मेंटेन करेंगे। तो करना क्या है, जो हमारी टर्टल वाइन बढ़ गई है इसको हम लोग कटिंग कर देंगे, बस उसी शेप में आ जाएगी जिस शेप में हमने लगाया था। अभी इसका बहुत अच्छा मौसम है आ, इसका टर्टल वाइन का, तो अभी इसमें बहुत अच्छी सी ग्रोथ हुई है। अभी जैसे जैसे ठंड आती जाएगी तो इस पौधे की ग्रोथ कम होती जाएगी, फिर आपको इतनी भी कटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी जैसे मैंने लैंडस्केप बनाया था ठीक वैसे ही, बस थोड़ा सा मशरूम्स का जो कलर था वो थोड़ा सा डाउन हो गया, क्योंकि जहाँ पर रखा था वहाँ पर कम से कम एक से डेढ़ घंटे की धूप भी लग रही थी, तो कलर तो जाना स्वाभाविक है। बाकी और कोई आप यहाँ पर बदलाव नहीं देखेंगे, है ना। तो मेरे ख्याल से आप में से किसी को कोई शंका नहीं होगी कि पौधा जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा। बिल्कुल रहेगा भाई, हर हाल में रहेगा। पानी डालने को लेके भी कई सारे लोगों के मन में सवाल थे, तो देखिए यहाँ पर जहाँ पर मैंने रखा है तो यहाँ पर बस दो तीन दिन में मैं पानी डालती हूँ। अभी गर्मी है, सर्दियों में आप इसमें हफ्ते हफ्ते में पानी डालेंगे तो भी आपका पौधा जिंदा रहेगा। और कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है भाई। ना तो मिट्टी हमारी अशुद्ध है और ना जहाँ पर मैंने इनको बुद्धा को रखा वो जगह अशुद्ध है, तो अशुद्धता या अपमान जैसा तो कुछ है ही नहीं। अब अगर इन सब के बावजूद भी आप में से किसी के दिल को ठेस पहुंची है तो सिर्फ माफ़ी ही मांग सकती हूँ और मैं क्या कर सकती हूँ। और सिर्फ ये कह सकती हूँ कि सोच को सकारात्मक रखने का प्रयास करें। और ये जो कटिंग है ना, इसको आप किसी भी गमले में डाल दीजिए, एक और गमला आपका तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि जो बहुत सारे मेरे भाई बहन इसका अपडेट चाहते थे तो उनके लिए एक छोटी सी कोशिश कर पाई हूँ। जल्दी मिलूँगी किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।